तो दोस्तों आज हमारे पास Oppo K12X 5G
इसका बेस वेरिएंट 13,000 रुपीज का मिल जाता है, 6/128 वाला। इस फोन को यूज करते करते लगभग हमें 2.5 महीने होने जा रहे हैं। एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये फोन मैंने कम, मेरे भाई ने ज्यादा यूज करा है।
आज की वीडियो में हम इसका पूरा एक्सपीरियंस आपको बताने वाले हैं कि कैसे क्या रहा है हमारा एक्सपीरियंस के साथ।
अब देखो ये फोन अपनी ड्यूरेबिलिटी के लिए सबसे ज्यादा जाना जाता है according company ads. No doubt कि ये फोन लुक्स में बहुत ज्यादा प्रीमियम फील देता है,
क्योंकि इसकी जो डिजाइन है पीछे से बिल्कुल OnePlus लगता है भाई।
तो इस फोन की शकल सूरत तो बहुत ज्यादा अच्छी है, बिल्कुल भी ऐसी फील नहीं देगा कि ये फोन बहुत ज्यादा बजट वाला है।
अब देखिए एक्चुअल में जो एडवर्टीजमेंट होती है वो चीज़ साइड में हम करते हुए मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताने वाला हूँ।
तो हमें इसका ड्यूरेबिलिटी का अंदाजा तब लगा जब ये 8 से 9 फीट खंबे से ऊपर नीचे जमीन पर गिरा था।
फोन गिर भी चुका है, आप देख रहे हो यहाँ पर ग्लास वगैरह टूट भी चुका है।
हालांकि फोन इसके साथ जो कवर आता है उसी में था, जो कि एक डैमेज प्रूफ कवर है अकॉर्डिंग कंपनी। कवर जितना कंपनी ने अपने एड्स में दिखाया उतना नहीं है, लेकिन हाँ उसके कॉर्नर थोड़े हार्ड है तो सेफ तो करता है फोन को। तो लुक्स में मैं 10 में से 10 नंबर देना चाहूंगा एंड इसकी ड्यूरेबिलिटी के लिए भी मैं 10 में से 8 नंबर देना चाहूंगा। लेकिन एक चीज मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा, कंपनी के एड्स पर बिल्कुल मत जाइएगा कि पहिए चढ़ा रहे हो उस पर, कहीं से भी फेंक रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता भाई। फोन है, फोन की तरह ही यूज करिएगा, वो सब चीजें एडवर्टाइजमेंट के लिए होती हैं। क्योंकि गिरने के बाद कुछ होता है या फिर कैसे भी टूट फूट होती है, फिजिकल डैमेज होता है, तो वो वारंटी में कवर नहीं होता है। एंड फोन का टूटना फूटना एक कारण ये भी होता है कि फोन जब गिरता है तो वो किस कंडीशन में गिरा है, कॉर्नर से गिरा है या फिर फ्लैट गिरा है, कैसे गिरा है, उस चीज पर भी काफी ज्यादा डिपेंड करता है। अब देखो Oppo K12X phone है जिसका अगर कवर लगा है तो अगर वो कॉर्नर साइड से गिर रहा है तो फोन में कुछ भी नहीं होगा, एंड अगर फ्लैट गिर रहा है तो इंटरनली प्रॉब्लम हो सकती है, भले ही फोन टूटे नहीं टूटे। तो फोन को बिल्कुल संभाल कर जरूर रखिएगा। फोन थोड़ा पतला है, ज्यादा मोटा नहीं है। इसमें आपको 3.5 का गड्ढा भी देखने को मिल जाता है, जो कि ईयरफोन का एक्सपीरियंस आपको एकदम मस्त देने वाला है। एंड टाइप सी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है USB 2.0 वाला। एंड वहीं आपको स्पीकर देखने को मिल जाता है। एक चीज बता दूं, इसमें आपको मोनो स्पीकर या फिर सिंगल स्पीकर मिलता है। इसकी क्वालिटी आप खुद सुनिएगा एक बार।
आज की रात मजा हुस्न।
अब देखो जो स्पीकर की लाउडनेस वगैरह है वो ठीक है, क्योंकि इसमें आपको 300% तक वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हो, कर जरूर सकते हो 300% तक इंक्रीज। अब जाहिर सी बात है लाउड थोड़ा होता है, लेकिन डिस्टॉर्शन भी होता है साथ में, एंड बेस में थोड़ी कमी है, तो डिसेंट मैं क्वालिटी कहना चाहूंगा स्पीकर की। इसमें आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। हमें इसमें अभी तक कोई इशू देखने को नहीं मिला, चाहे हाथ गंदे हो कैसे भी हो, बढ़िया काम करता है। अगर इसके कॉन्स की बात करोगे तो सबसे ज्यादा मेन कॉन्स हमें इसके डिस्प्ले में देखने को मिला, क्योंकि इसमें आपको HD+ display देखने को मिलता है 6.67 इंच की। ब्रांड को यहाँ पर फुल HD+ display देनी चाहिए थी, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पर ऑलमोस्ट फोन आप फुल HD+ display देने लगे हैं। कलर्स की बात करोगे तो HD+ display है, उसके हिसाब से ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं। यूट्यूब पर आपको 1440p तक यानी कि 2K तक ये फोन वीडियो प्लेबैक सपोर्ट कर लेता है। यूट्यूब पर HDR का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। इसकी डिस्प्ले जो है वो 120 Hz refresh rate के साथ देखने को मिलती है, बट दिक्कत ये है 120 Hz refresh rate हर ऐप में वर्क नहीं करता। बट अच्छी बात ये है उसको हाईली फोर्सली करके आप हर ऐप पे सेट कर सकते हो। अगर ब्राइटनेस की इसकी बात करो तो आउटडोर इंडोर में काफी ज्यादा ब्राइट फील होता है। 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, चाहे आउटडोर में यूज करिएगा चाहे इंडोर में यूज करिएगा, काफी ज्यादा ब्राइट फील होती है। अगर इसमें फुल HD+ display दे दी जाती तो इस फोन की सेल और ज्यादा बढ़ जाती।
खैर इस फोन की ताकत की बात करें तो इसमें आपको MediaTek Dimensity 6300 Processor देखने को मिलता है, 6 nm पर बेस्ड है ये फोन। इसके AnTuTu benchmark की बात करें तो 4.5 लाख के आसपास रहता है। हमने इस फोन पर गेमिंग वगैरह बहुत ही ज्यादा रेयर करी है, एक दो बार ही गेमिंग करी है, तो मैं उसके एक्सपीरियंस से आपको बता सकता हूँ गेमिंग के लिए ये फोन नहीं है। अगर आप और चीजों के साथ साथ गेमिंग वाला फोन देख रहे हो तो Vivo T3X बिल्कुल बाई कर सकते हो, बहुत ज्यादा मस्त फोन है। तो इसमें आप 40 FPS तक गेमिंग कर सकते हो। जायरोस्कोप में इसकी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, थोड़ा लैग भी देखने को मिलता है गेमिंग आप करोगे तो BGMI वगैरह। हालांकि कैजुअल गेमिंग वगैरह, नॉर्मल गेम्स वगैरह जो और होते हैं उनको आप खेल सकते हो। अब देखो जो मेरे पास वेरिएंट है वो 6 128 GB वाला है। इसमें हमें मल्टीटास्किंग में अभी तक कोई इशू देखने को नहीं मिला, कोई भी रैम मैनेजमेंट का इशू अभी तक देखने को नहीं मिला है। कितने भी ऐप्स लोड कर दें सारे वहीं से वहीं खुलते हैं। LPDDR4X RAM type देखने को मिलती है, UFS 2.2 storage type देखने को मिलती है। Read and write speed, multitasking वगैरह एकदम मस्ती से करा देता है। एंड काफी सारे लोगों की मैंने प्रॉब्लम्स देखी कि ये फोन हैंग करता रहता है, लैग करता रहता है। भाई मेरे साथ अभी तक कोई ऐसा इशू देखने को नहीं मिला हमें। आप लोग पता नहीं किस तरीके से फोन यूज कर रहे हो, वो यूज केस पर भी डिपेंड करता है। इसकी हीटिंग की बात करूं तो मैं देखिए इसमें कोई कूलिंग सिस्टम आपको अलग से देखने को तो नहीं मिलता है, लेकिन ये फोन हीट भी ज्यादा नहीं होता है। मतलब ओवरऑल मैं कह सकता हूं डिसेंट सा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, बहुत ज्यादा तगड़ा परफॉर्मेंस नहीं कह सकते हम। ये फोन एंड्रॉइड 14 के साथ आता है, 2 साल का OS update देखने को मिलेगा, यानी कि एंड्रॉइड 15 16 तक जाएगा और 3 साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिल जाएगा फोन में। बट इसकी UI में आपको थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, मतलब UI में प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, जो इसमें ब्लॉटवेयर इंस्टॉल आते हैं उनसे काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ब्लॉटवेयर होते हैं वो फोन को कहीं ना कहीं स्लो करते हैं। तो आपको ऑप्टिमाइजेशन करके इसको डिलीट वगैरह करना पड़ेगा, अनइंस्टॉल कर सकते हो आप ऐप्स वगैरह को, हॉट गेम्स, हॉट ऐप्स और भी बहुत सारे ब्लॉटवेयर इसमें देखने को मिलते हैं। एंड जैसा कि सभी बजट फोन में ये देखने को मिलते हैं वैसे ही इसमें। अब बैटरी डिपार्टमेंट की बात करूं तो 5100 mAh की बैटरी देखने को इसमें मिलती है हमें एंड 45 what की फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलती है। चार्जिंग की बात करूं तो 1 घंटा 20 मिनट से 1 घंटा 30 मिनट ही लेता है 0 से 100% चार्ज होने में। एंड बैटरी बैकअप की बात करें तो बैटरी बैकअप हम थोड़ा इंप्रेस हुए हैं इससे, अच्छा चलता है बैटरी, एक दिन तक आराम से काट देता है, बिल्कुल भी कोई इशू लगता ही नहीं है कि दोबारा चार्ज करना पड़े, उसमें भी बच जाता है। वो बात अलग है कि आप फोन पर लगातार वीडियो रिकॉर्ड बहुत टाइम कर रहे हो, गेमिंग वगैरह करते जा रहे हो इस फोन पर, तो थोड़ा जल्दी ड्रेन हो सकता है, वरना एक दिन आराम से काट देता है। इसका SOT भाई देख सकते हो, फुल ब्राइटनेस पर, फुल वॉल्यूम पर हमने वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह काफी करी, वीडियो सैंपल्स लिए थे और भी बहुत सारी चीजें टेस्ट करी थी, तो 16% बैटरी गई है 50 मिनट में। कैमरा डिपार्टमेंट की बात करें तो 32 मेगापिक्सल का इसमें मेन कैमरा देखने को मिलता है प्राइमरी, एंड 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। जैसा कि 2 मेगापिक्सल का इसमें पोर्ट्रेट कैमरा मिलता है तो कहीं ना कहीं थोड़ा काम भी वो करता है। हालांकि ये कैमरा जो एक्सटर्नल वाले होते हैं इतना ज्यादा यूजफुल नहीं होते हैं। पोर्ट्रेट सैंपल जो होते हैं वो ठीक ठाक एज डिडक्शन वगैरह कर लेते हैं, ब्लर वगैरह है वो हालांकि इतना नेचुरल नहीं लगता, वो अननेचुरल ही लगता है, लेकिन ठीक ठाक निकाल देता है, मतलब एवरेज ही कहूंगा मैं। 32 मेगापिक्सल वाले फोटोज को देखोगे तो उसमें भी आपको कलर्स वगैरह ठीक ठाक मिल जाएंगे, जूम करोगे तो नॉइज ही दिखेगी, फटते हुए दिखेंगे फोटोज, मतलब एवरेज एवरेज फोटोज हैं। कैमरा डिपार्टमेंट से हम इतने ज्यादा इंप्रेस नहीं हुए हैं, बट हाँ जो जिस प्राइस पर आता है वो काम चला देगा अपना डिसेंट। इससे आप 180 60 FPS पर मैक्स वीडियो शूट कर सकते हो बैक कैमरे से।
ये जो वीडियो हो रही है वो 180 60 FPS पर शूट हो रही है इसके बैक कैमरे से। तो इसकी डायनेमिक रेंज वगैरह देख सकते हो, पीछे सन है मेरे, तो किस तरीके से ये मेंटेन कर रहा है। ये वीडियो इसके बैक कैमरे शूट हो रही है 180 30 FPS पर। इनबिल्ट माइक की क्वालिटी कैसी है आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में।
8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है इसमें। तो सेल्फी कैमरा भी भाई उसी तरीके से परफॉर्मेंस करता है, थोड़ा सा नॉइजी कर देगा, थोड़ी डिटेल्स वगैरह पोस्ट प्रोसेसिंग से कोशिश करता है अच्छा करने की, बट इतना ज्यादा अच्छा नहीं कर पाता है। मतलब ओवरऑल कैमरे के लिए मैं एवरेज बोलना चाहूंगा, बात खत्म। इसमें कुछ अदर फीचर्स भी मिल जाते हैं, ऐप हाइड कर सकते हो इसमें आप, सेटिंग्स में जाएगा, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में जाने के बाद ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। जिन लोगों को नहीं पता, बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं, इसलिए मैंने बता दिया। कॉल रिकॉर्डिंग की बात करो तो इसमें प्री इंस्टॉल्ड आपको गूगल डायलर ही मिलेगा, बट आप प्ले स्टोर से ओ डायलर डाउनलोड कर सकते हो, जो कि इनका खुद का ऐप है, उसमें आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो बिना अनाउंसमेंट के। एंड जेस्चर वाले फीचर्स आपको सारे देखने को मिल जाते हैं इसमें। अब कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें आपको 9 5G band देखने को मिलता है। हमारे एरिया में एयरटेल के 5G network नहीं आते हैं, इसमें हमने एयरटेल का सिम ही यूज करा था। बट हाँ, जहां भी हम बाहर गए हैं आउटडोर में 5G connectivity जहां आती है, अच्छी खासी स्पीड निकाल देता है, अच्छी खासी कनेक्टिविटी दे देता है, कोई इशू वाली बात नहीं। बाकी वाईफाई 5 देखने को मिलता है, ब्लूटूथ 5.3 वर्जन देखने को मिल जाता है। हैप्टिक फीडबैक की बात करें तो टक टक वाला बिल्कुल आप उम्मीद मत करना इस बजट फोन में देखने को मिलेगा। वाइब्रेशन वाला मोटर देखने को मिलता है, तो डिसेंट सा है। ओवरऑल अगर कंक्लूजन की बात करूं तो कि भाई फोन काफी ज्यादा अच्छा है, आप बिल्कुल ले सकते हो इसको। अगर आपका फोन गिरता रहता है, आपका फोन गिरने का ज्यादा चांसेस रहते हैं, आप अपने फादर्स वगैरह को देते हो जिनका कोई इतना ज्यादा केयर नहीं रख पाते, फोन का गिरता रहता है, उनके लिए फोन काफी ज्यादा अच्छा है, क्योंकि उनको ना गेमिंग करनी होगी, ना ही कैमरे से बहुत ज्यादा मतलब नहीं होगा फोन से, तो आप बिल्कुल ले सकते हो, क्योंकि मल्टीटास्किंग वगैरह अच्छे से करा देता है, सोशल मीडिया ऐप्स बढ़िया करा देता है, कॉलिंग वगैरह में कोई इशू देखने को नहीं मिला हम तक। लेकिन अगर आप ओवरऑल अगर अपने लिए फोन लेना चाह रहे हो, गेमिंग वगैरह भी करना चाह रहे हो, कैमरा भी अच्छा चाहिए, सब कुछ अच्छा चाहिए, तो Vivo T3X की तरफ जा सकते हो, काफी अच्छा कॉम्पिटिटर है इसका। तो हमारे रिव्यू कैसे लगते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हम मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।